हमारे साथ हैं नेता प्रतिपक्ष राम गोविंद चौधरी जी और अभी लंबी बीमारी के बाद वो स्वस्थ होकर के आए हैं और दो दिन बाद परसों से शुरू हो रहा है प्रदेश सरकार का बजट सत्र। तो बजट सत्र में नेता प्रतिपक्ष के तौर पर वो मौजूद रहेंगे और पिछली बार भी विधानसभा के सत्र में चौधरी जी ने सरकार को घेरा था। इस बार बजट में जब चुनावी बजट होने जा रहा है तो उसमें नेता प्रतिपक्ष के तौर पर उनकी क्या रणनीति है, इसे बात करते हैं। चुनावी बजट लेकर आ रही सरकार तो क्या करेंगे आप प्रतिपक्ष के तौर पर, कैसे कंट्रोल करेंगे इनको?
हम जान रहे हैं कि केंद्र सरकार ने जैसे लोकलुभावना बजट लेके आई है, उसी तरह का बजट ये भी लेके आएँगे। जो किसानों के साथ धोखा होगा, बेरोजगारों के साथ धोखा होगा, कर्मचारियों के साथ धोखा होगा, किसानों के साथ धोखा होगा, गरीब के साथ धोखा होगा। ये सरकार जो है चारों तरफ से फेल हो चुकी है, हर मामले में, विकास के मामले में, नौकरी के मामले में, किसानों की समस्याओं का समाधान करने के मामले में, कर्मचारियों की समस्याओं का समाधान होने के मामले में और रोजगार देने के मामले में। इसलिए बराबर हिंदू मुस्लिम करना चाहते हैं, राम मंदिर का मुद्दा उठा रहे हैं। चार साल में केंद्र की सरकार बीत गई, साढ़े चार साल, कभी इस बात को नहीं उठाया, न विश्व हिंदू परिषद, न आरएसएस, न साधु संघ। अब जब चुनाव नजदीक आ गया है तो सभी लोग राम मंदिर का मुद्दा, सब जनता जान रही है कि वोट के लिए हो रहा है। इनको हर मोर्चे पर घेरा जाएगा, अब विवश किया जाएगा कि जनता की समस्याओं का समाधान करो, नहीं तो फील्ड छोड़ के भगो।
बेरोजगारी का मुद्दा बड़ा अहम है, सरकार कोई भर्ती नहीं कर सकी है, शिक्षा मित्र इस समय धरने पर बैठे हुए हैं, तो बेरोजगारों के लिए क्या आपकी पार्टी की तरफ से कैसी रणनीति रहेगी?
बारह से सत्रह के बीच में आप देखे होंगे कि सर्वाधिक नौकरियां हम लोगों ने दी। कुछ नौकरियों में लड़कों ने ही कोर्ट गए और उस बाधित रही। वो आज तक जो कोर्ट से मामला भी हल हो गया है उसकी नौकरी नहीं आज तक दे पाए। जो अखिलेश यादव के सरकार में जो वांट निकले थे, परीक्षा हो गई थी, इंटरव्यू हो गया था, कुछ लोग ज्वाइन कर लिए थे, कुछ लोगों को ज्वाइन करना था, तो उन्होंने आज तक ज्वाइन नहीं कराया। तो अभी हमारे ही सरकार की नौकरियों को ज्वाइन नहीं कराया है, अपना कोई वांट निकाला नहीं, न केंद्र की सरकार निकाली और न प्रदेश की सरकार निकाली। ये जो अड़सठ हजार उन्नीस उनहत्तर हजार देख रहे हैं, ये सब हमारा निकाला हुआ। तो ये सरकार बिल्कुल, और भी जो बेरोजगार आते हैं रोजगार के लिए मांगने तो लाठी खाते हैं, पीछे जाते हैं, क्रिमिनल धाराओं में जेल में ले जाते हैं।
राम गोविंद जी कह रहे हैं कि बेरोजगारी और आरक्षण जैसे तमाम मुद्दों पर सरकार को घेरने के लिए विपक्ष एकजुट है और इस बार बजट में उसे मनमाने तरीके से खेल नहीं खेलने देंगे। etv bharat के लिए लखनऊ से अखिलेश तिवारी।